नमस्कार दर्शकों, स्वस्थ जीवन कार्यक्रम में स्वागत है। दर्शकों, जैसा कि जानते हैं, इस कार्यक्रम में हम लोग स्वास्थ्य संबंधी चर्चा करेंगे। आज हम लोग खासकर बातचीत करेंगे मुंह एवं दांत के रोग, कारण एवं निदान के बारे में। और इसके लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं दंत व मुंह रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सैयद सैफ अली साहब। हम लोग डॉक्टर साहब से जानेंगे कि हमारे मुंह एवं दांत में कौन-कौन सी बीमारी होती है और इसका निदान क्या है, फिर इन बीमारियों से बचने के लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए, अपने दांत की किस तरह से देखभाल करनी चाहिए, इन तमाम जो जुड़े हुए सवाल हैं दांत और मुंह से, इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले डॉक्टर साहब हमारे स्टूडियो में स्वागत है आपका, और आपसे हम लोग जानना चाहेंगे कि मुंह एवं दांत में कौन-कौन ऐसी कॉमन सामान्य बीमारी है जो हर लोगों को होती है।
नमस्कार साथियों, मुंह एवं दांतों में होने वाली समस्या पायरिया है, दांतों का टेढ़ा मेढ़ा हो जाना है, मुंह से गंध आना है, मुंह का नाक खुलना है और खून आना, मुंह से गम, मसूड़ों से खून आना है।
जी जी जी। तो सर आपने बताया कि यह जो है कॉमन है, कॉज है जो मैंने आप लोग जनरली जो है अपने प्रैक्टिस के दौरान देखते रहते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बातचीत कर ले पायरिया के बारे में। पायरिया भी एक कॉमन बीमारी है, तो पायरिया के माने क्या कारण है, पायरिया क्यों होता है और इसकी पहचान कैसे हम लोग करें कि हमको पायरिया है?
पायरिया सही तरीके से ब्रश ना करने की वजह से, मुंह की साफ़ सफाई ना करने की वजह से जो हमारे मसूड़े हैं मुंह के, वो फूल जाते हैं, जिनकी वजह से जब हम ब्रश करते हैं तो वहाँ से ब्लड आने लगता है, खून आने लगता है। तो उनको हम सही से मसूड़ों को मजबूत बनाने के लिए सही से ब्रश किया करें। ब्रश करने का बहुत सारा तरीक़ा है, उस तरीक़ों को फॉलो करें। बहुत सारे लोग होते हैं जो ब्रश करते हैं तो बहुत देर तक करते रहते हैं और छोड़ देते हैं देर तक और बहुत तेज़ी से करते हैं, जबकि वो तरीक़ा नहीं है। प्रॉपर तरीक़ा जो है उसको सही से यूज़ करें और हमेशा सुबह शाम, मतलब सुबह और रात एक बार तो ब्रश करना ही करना है। और उनको सही और रखने के लिए हम सुसुम पानी नमक डालकर भी कुल्ला कर सकते हैं, अच्छे से उनमें और मसाज वसाज कर सकते हैं गम्स का, मसूड़ों का, उससे हमारा मजबूत रहेगा मसूड़ा भी और दांत भी मजबूत रहेंगे।
जी, तो सर पायरिया के आपने बताया कि इसके कारण है कि सही तरह से ब्रशिंग नहीं करना, देखभाल नहीं करना। यदि किसी कारण से पायरिया हो जाए तो इसकी पहचान कैसे होगी कि हमको पायरिया ही है, कैसे पहचान होगी?
सबसे कॉमन भी पहचान यही है कि जब आप ब्रश करेंगे तो खून आ जाएगा या नॉर्मली भी खून आ जाता है।
दांत से।
हाँ, ये नॉर्मल चीज़ है कि हमें मसूड़ों से खून आने लगेगा, ये नॉर्मल चीज़ पता चल जाएगा कि हाँ मेरे मसूड़े कमज़ोर हो चुके हैं।
जी जी। जी जी तो उसके बाद आपको खून आने तो पता चल गया, तो इसका निदान क्या है, इसको करना
उसका निदान ये है कि पहले दांतों की सफाई करवाई जाए, आपके नज़दीकी जो भी दंत चिकित्सक हैं उनके पास जा कर के चेकअप करवाएं, या किसी सरकारी संस्था में, हमारे यहाँ जैसे मुजफ्फरपुर में एस के एम सी एच है वहाँ जाएं, सदर अस्पताल है वहाँ जाएं, जो पी एस सी है वहाँ जा कर के दंत चिकित्सकों से सलाह लें। अगर वो संभव नहीं है, किसी प्राइवेट क्लिनिक जाना है वहाँ जाकर सलाह लें कि आपके मसूड़ों से खून क्यों आ रही है। उसके बाद उसकी सफाई होगी, फिर प्रॉपर आप ब्रश करेंगे तो समाधान निकल जाएगा।
निकल जाता है उसका।
जी
क्या किसी खास एज ग्रुप में यह बीमारी होता है क्या कि कॉमन है, हर एज ग्रुप में होता है?
हाँ, बहुत सारे एज ग्रुपों में भी होता है, जैसे 14 से 18-19 साल के एजों में भी होता है, और बूढ़े लोगों में भी होता है, वो सही से ब्रश नहीं कर पाते हैं, या जो लेबर क्लास के लोग होते हैं, जो मजदूर हैं, वो अपने शरीर पर विशेष ध्यान नहीं देते हैं, वो अपने शरीर पे कोई विशेष ध्यान नहीं देते हैं, वो सिर्फ अपना मजदूरी मेहनत करते हैं और दांतों और अपने सेहत को छोड़ देते हैं।
जी जी जी। जी जी। जी जी जी।
तो उन हमारी सरकार ने इतना सुविधा दिए रखा है, आप कृपया जा कर के एक बार अपना चेकअप कराया करें हर सिक्स मंथ पे, ज़रूरी है ये, बहुत ज़रूरी है।
जिसके नतीजे कि वह भी एक बड़ा वर्ग है इस बीमारी के जो दांत का जांच कर। जी और सर अब एक एक और कॉमन चीज़ हम लोग देखते हैं कि दांतों में पीला पड़ जाता है या बहुत लोग के मुंह से दुर्गंध आते रहता है, तो आखिर ये इसके क्या कारण है और इससे क्या कैसे इसको ठीक किया जाए?
दांतों का पीला पड़ना जो है वो दो तीन तरीके से होता है। एक तो हम जिस जगह पे लोकेलिटी जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे विशेष पानी अगर होता है, पानी भी बहुत बड़ा कॉज है पीला कराने में दांत को, या किसी का दांत देखते हैं कि उजला होने लगता है कहीं कहीं से, तो वो भी पानी की वजह से भी होता है बहुत जगह पे। बहुत लोग इस जो मुंह से बदबू आती है, स्मेल आती है, वो सही से ब्रश नहीं कर पाते हैं, ना सही से कुल्ला करते हैं, वो खाते हैं सो जाते हैं, कोई केयर नहीं कर पाते हैं। उसके लिए उनको केयर करना बहुत ज़रूरी है, और वो जब प्रॉपर वे में ब्रश करेंगे तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी, दांत दांत पीला होगा ही नहीं। किसी किसी लोगों को जेनेटिकली होता है तो उसका समाधान है, उसकी सफाई कराती रहनी चाहिए, बहुत सारा उसका प्रोसीजर है वो करा लेना चाहिए।
जी जी। उससे क्यों रहेगा?
जी, क्यों रहे।
अगर किसी के दांत से दुर्गंध आ रहा है तो उसको क्या तत्काल क्या करना चाहिए? मैंने
दांत से दुर्गंध आ रहा है तो उसके लिए दो तीन मेडिसिन है, अच्छे से कुल्ला करना है, ब्रश अच्छे से करना है, सुसुम पानी नमक डाल के कुल्ला करते रहना है।
जी जी जी।
जितना आप मुंह को साफ रखेंगे स्मेल ख़त्म रहेगा।
अच्छा, एक और सर, एक अभी अभी इधर देखा जा रहा है कि डायबिटीज़, मधुमेह रोगियों की संख्या बढ़ी है, तो क्या दांत का जो है एक का इस मधुमेह रोग से भी रिलेटेड डायबिटीज़ से है क्या? डायबिटीज़ वाले लोगों का?
जी, डाय शुगर से जो है बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये है दांतों में कि जब शुगर होता है किसी को तो उनकी हड्डी कमज़ोर होने लगती है, जो बोन होता है हमारा वो कमज़ोर होने लगता है, उसकी वजह से मसूड़ों में भी, भी असर होता है और हमारा हड्डी भी कमज़ोर होता है, जिसकी वजह से अक्सर होता है कि दांत हिलने लगते हैं या दांत में गैप आने लगता है।
जी
तो उसको आपको मेंटेन करने के लिए आपको हमेशा प्रॉपर वे में दांत को, मुंह को साफ रखना होगा, ठीक है, ताकि आपका हड्डी मजबूत हो रहे और मसूड़ा उसको पकड़ के रखे दांत को। क्योंकि आप अगर केयर नहीं करेंगे, बीमारी एक शुगर भी है, शुगर की बीमारी से बहुत सारी बीमारी होती है, आँखों का कमज़ोर हो जाना होता है, तो उसमें एक दांत का भी बीमारी हो जाता है कि दांत कमज़ोर होने लगते हैं, ढीले होने लगते हैं। क्यों होने लगते हैं? ताकि उनका मसूड़ा जो है वो कमज़ोर होने लगता है, हड्डी कमज़ोर होने लगता है, हड्डी गलने लगती है उसकी वजह से।
जी जी जी। तो इसलिए वैसे लोगों को क्या करना चाहिए डायबिटीज?
वैसे लोगों को हमेशा अपना मुख एवं दंत विशेषज्ञ जो होते हैं, डेंटल सर्जन जो होते हैं, उनसे मिलते रहना चाहिए। सरकारी संस्थाओं पे जा कर के चेक कराते रहना चाहिए। छः महीने में आप जाएं, एक बार चेक करा लें, कोई बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अपने से सेहत को नहीं देखेंगे तो फिर क्या फ़ायदा।
जी जी। तो मैंने उनके लिए भी हाई रिस्क है डायबिटीज़, तो उनको ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत है अपने दांतों पर।
जी जी, बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा।
एक सर है कि जो अभी हम लोग देखते हैं कि जो बच्चे हैं, खास करके बच्चों में हम लोग का कॉमन ऐसा है कि दांत का टेढ़ा मेढ़ा हो जाना, ऐसा क्यों होता है, इसके क्या रीज़न है, अगर है तो क्या उपाय है इसके?
देखिए, दांतों का जो टेढ़ा मेढ़ा हो जाना होता है वो बहुत तरीकों से होता है। जैसे देखते होंगे बहुत सारे बच्चे जो सात आठ साल के, पाँच साल के बच्चे हैं, उनको आदत हो जाती है हमेशा थंब सक करने की, अंगूठे को चूसते रहने की। उससे क्या है ना, हमारा दांत जो है वो बाहर आ जाता है, बच्चों का दांत बाहर आ जाता है।
हम्म, हम्म,
एक और भी है कि किसी किसी बच्चों का को आदत है जीभ से बार बार धक्का देने का, तो वो ना करें, उसकी वजह से क्या है दांत जो है वो बाहर फेंकने लगता है। और जब आप मस अंगूठा चूसते हैं तो जो हमारा ऊपर वाला जो आर जॉ होता है, जिसको मैक्सिलरी कहते हैं, मैक्सिला कहते हैं, वो हमारा ऊपर चला जाता है, वो पतला हो जाता है, जिसकी वजह से देखेंगे बच्चों का फेस जो है थोड़ा सा पतला, नैरो और निकला हुआ टाइप रखता है। तो उन और भी बहुत सारी हैं, तो उनको सम, उनके लिए, उनको बचाने के लिए अगर गार्जियन को देख रहे हैं कि हाँ वो बच्चा दू मतलब चूस रहा है अंगूठा, तो उसको कुछ ना करें, जाके आईने के पास खड़ा कर दें और बोले कि चूसे इस अंगूठे को, तो उसको खुद ब खुद ख़राब लगेगा कि हमको कितना ख़राब लग रहा है अंगूठा चूस रहे हैं, तो उससे आदत छोड़ सकता है वो। और भी बहुत सारा चीज़ें, अगर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो गया दांत, अब अब कोई गुंजाइश नहीं बची है कि हम दांत टेढ़ा मेढ़ा ठीक कर सकते हैं, तब आपको एक डॉक्टर विजिट तो लेनी पड़ेगी। उसमें बहुत सारा प्रोसेस होता है, पिन लगाया जाता है दांतों में, वो दांत का पिन जो है वो लगभग साल में साल भर चलता है, चौदह महीने चलता है, तब दांत एक बराबर में आता है। हर महीने महीने आपको जा कर के पिन चेंज करवाना पड़ेगा, तो जा कर के वो दांत ठीक होता है।
ठीक हो जाता है, उसकी संभावना है।
जी, संभावनाएँ हैं उसकी।
ले, लेकिन उस पर केयर करना है जो आपके जो गार्जियन है उनको देखना।
उनको गार्जियन को देखना पड़ेगा इसमें।
कि
जो हमारे जो बच्चों के गार्जियन हैं, जो पेरेंट्स हैं, वो केयर करते रहें कि बच्चे को कोई बुरी आदत तो नहीं है, अंगूठा तो नहीं चूस रहा है। क्या होता है ना, जब बच्चे अकेले रहते हैं, तन्हा रहते हैं, तो उनको फील होता है कि हम अकेले हैं, तो वो अंगूठे चूसने लगते हैं, वो भी एक है। तो ये सब चीज़ गार्जियन को केयर करना होगा, उनको उस आदत से दूर रखना होगा।
जी जी। जी। एक और सर, जैसे जब बच्चों के दांत की इसकी बातें हम लोग जो कर रहे हैं तो इसमें एक और आता है कि जो है ये चर्चा भी चलती है, खास करके आप लोग से सजेशन भी रहता है कि जो हमारे बच्चे हैं उनको हम लोग चॉकलेट टॉफ़ी वगैरह जो है, क्या उससे उससे भी उसके दांत पर प्रभाव पड़ता है क्या?
उससे प्रभाव पड़ता है। बच्चे तो चॉकलेट टॉफ़ी खाते हैं, सही से ब्रश नहीं कर पाते हैं। जब सही से ब्रश नहीं कर पाते हैं उसकी वजह से दांत सड़ जाते हैं। तो जब दांत सड़ने लगेंगे तो फिर आपके शरीर में दांत ही नहीं है तो आप चबाएंगे क्या, खाएंगे क्या। सबसे बड़ा महत्व रो, जो रोल प्ले करता है हमारा, वो दांत करता है।
जी जी।
दांत का काम है चबा करके उस खाने को पेट तक पहुंचाना।
जी जी।
जब हमारा खाना चबा ही नहीं होगा तो वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा, वो अच्छे से पचेगा नहीं, उससे बहुत सारी पेट की बीमारियां भी होने लगेंगी बच्चों को।
जी जी।
तो चॉकलेट भी है, उस पर भी थोड़ा सा अपना खाएं तो ब्रश सही से करें, कुल्ला सही से करें।
जी जी जी।
जी।
अभी सर आप ये बताएँ, दांत सड़ने की बात आपने किया है कि दांत सड़ता है, तो दांत जो है जब अगर सड़ गया है सड़ गया है उसके बचाव के क्या उपाय हैं, क्या उसे बचाया जा सकता है, इस पर बताएँ।
देखते हैं कि आज के लोगों की ज़्यादा समस्या है दांत सड़ने की।
जी जी।
तो दांत सड़ जाने के बाद उसको बचाने का समाधान है। एक हमारे यहाँ एक प्रोसेस ट्रीटमेंट चलता है जिसको हम लोग आरसीटी कहते हैं, रूट कैनाल ट्रीटमेंट। उस सम, उस इस चीज़ से, उस प्रोसेस से हम दांत को बचा सकते हैं। उसमें आरसीटी करवा करके उस दांत को बचा करके उसके ऊपर से कवर चढ़ाया जाता है। वो दो तीन विजिट लगता है, उसमें काम होता है, उसमें हम लोग आर्टिफिशियल नर्व वर्व डाल करके उसको अच्छे से दांत को क्योर करके उस दांत को बचा देते हैं।
जी जी जी।
एक ये बहुत अच्छे से अभी अब तो नॉर्मल हो चुका है, सारे लोग कराते हैं। दांत को बचाना बहुत ज़रूरी है, जब दांत ही नहीं रहेगा तो हम खाएंगे क्या।
जी तो वह किस तरह का है ट्रीटमेंट है, कितना दिन लगता है और क्या ये एक तो नई चीज़ है, नई तकनीकी आई है।
देखिए, आरसीटी एक प्रोसेस जो है वो रूट कैनाल ट्रीटमेंट जो प्रोसेस है उसमें तीन से चार विजिट लगता है। अगर आपका दांत सही है तो तीन विजिट में हो गया कंप्लीट। अगर आपका दांत में जैसे घाव वो बन गया, पस वस आ गया, तो उसमें आपको टाइम लगता है। उसका प्रोसेस फिर आपका पंद्रह दिन बीस दिन चला जाता है। उसमें बहुत सारी दवाइयाँ डाली जाती हैं, वो उसके बाद उस दांत को बचा दिया जाता है।
जी जी। तो इस तरह से उस उस पद्धति से हम लोग का दांत बच बच जाता है, उसको निकालने की नौबत बहुत कम ही आती है।
जी, बच जाता है। हम्म, जी, अब तो सारे लोग दांत बचाने ही के पीछे रहते हैं कि दांत बच जाए किसी तरह से।
जी जी जी। और एक सर उसमें है कि यह सड़े ही नहीं तो इसके लिए क्या उपाय होना चाहिए?
सड़े नहीं होने का उपाय है कि हम सही से ब्रश करते रहें।
मतलब ब्रश करने का जो तरीका है, अब तो बहुत सारा मतलब यूट्यूब चल रहा है, बहुत सारी चीज़ चल रही हैं, गूगल चल रहा है, तो आप उसको भी देख सकते हैं। आप डॉक्टर से भी विज़िट ले सकते हैं कि सर हम कैसे अपने दांत को बचाएँ, ब्रश कैसे करें, ये सारा चीज़ है जो आप डॉक्टर से पूछ सकते हैं। ब्रश कैसे करना चाहिए, आपको ऊपर नीचे मोशन में करना चाहिए, लोग ऐसे से करते हैं, तो वो नहीं है सही तरीका, क्योंकि वो करते हैं बहुत तेज़ करते हैं। ब्रश करने का तरीका है अप एंड डाउन मोशन है, अंदर से भी ऐसे ऐसे करने का है, तो वो तरीका है। उसके बाद नॉर्मल आप सही पेस्ट यूज़ करें, ठीक है। उसके बाद आप सही से उसमें कुल्ला करते रहें, जब कुछ खाएं तो कुल्ला करें, जब कुछ खाएं तो कुल्ला ज़रूरी है।
जी जी।
कुछ खाना फंसा रहेगा वहाँ से कीड़ा लगना स्टार्ट हो जाता है, तब जा कर के हमको आरसीटी की नौबत आ जाती है।
जी जी।
तो उसको बचाने का सबसे अच्छा तरीका है कि हम कुछ भी खाएं कुल्ला करें अच्छे से, नमक पानी से कुल्ला करें, बहुत सारी दवाइयाँ आती हैं उससे कुल्ला करें।
करना चाहिए।
जी, करना चाहिए।
मैंने मैंने कुछ भी अगर खा रहे हैं तो उसको अगर ध्यान दें तो हमारे दांत जो है सड़ेगा।
उसमें कुल्ला करना बहुत ज़रूरी है, सड़ेगा नहीं, मसूड़ा मजबूत रहेंगे।
जी जी जी। और एक है कि ब्रश से और जो है जो है दातून या सब जो हम लोग यूज करते हैं तो किस तरह के ब्रश से होना चाहिए?
ब्रश जो है वो सॉफ्ट ब्रश यूज़ करना चाहिए, उससे कभी आपका मसूड़े छिलाएंगे नहीं, कटेंगे नहीं। उसको सही से आप प्रॉपर वे में ब्रश यूज़ करें, टाइम ले करके, तो सही रहेगा।
ब्रश का भी अपना टेक्निक है, तरीका है, उसका पालन होना चाहिए।
जी, टेक्निक तरीका है उसका, जी।
और एक चीज़ सर हम देखते हैं कि अभी एक कॉमन हो गया, सड़क दुर्घटनाएं हो जाती है तो उसमें अगर कोई जबड़ा टूट गया तो क्या उसकी सर्जरी संभव है और फिर पुनः हम उसी स्थिति में ला सकते हैं दांतों को?
जी, अब जो रोड एक्सीडेंट हो जाता है उसमें सर्जरी संभव है। हमारे यहाँ मुजफ्फरपुर में बहुत सारी मतलब सर्जरी ऐसी है जो गांव-गांव से लोग आए हैं और उन्होंने करवाया है और वो उसी अपने मतलब उसी अवस्था में चले गए हैं, ठीक हो गए हैं। तो अगर आप किसी का जबड़ा टूट रहा है, यहाँ से टूट जाता है, यहाँ से टूट जाता है, तो उसका इलाज संभव है। हमारे सरकारी अस्पताल में, जैसे हमारे यहाँ मुजफ्फरपुर में S K M C H है, पी एस सी है, बहुत प्राइवेट क्लिनिक है, उनमें क्या है ना, जब आपका जबड़ा टूट जाता है तो उसको ठीक किया जाता है, उसका पूरा एक प्रोसेस होता है, उसमें प्लेट लगाया जाता है, मुंह में मुंह को बंद किया जाता है, खाने पीने से रोका जाता है, उसमें दवाइयाँ चलती हैं, महीना डेढ़ महीने में वो फिर अपने सही अवस्था में आ जाता है।
जी।
कुछ मतलब एक्सीडेंट के से दांत भी गिर जाते हैं तो वो दांत भी लग सकता है।
लग सकता है, वो विधि है।
जी, वो भी लग सकता है। उस दांत लगाने का भी दो तीन है, एक आता है हमारा फिक्स दांत लगाने वाला होता है, एफ पी डी जिसको कहते हैं, वो लगाया जाता है। और भी प्रोसेस है कि इम्प्लांट एक प्रोसेस चल रहा है जो बिहार में भी अब बहुत ज़्यादा प्रचलित हो गया है।
इम्प्लांट।
विशेष करके बाहर बड़े शहरों में इम्प्लांट एक प्रोसेस है जो जैसे हमारा जो ओरिजिनल दांत होता है उसी के तरह होता है, उसमें हम हड्डी में छेद करके उसमें स्क्रू डाल करके फिर एक इम्प्लांट कसते हैं, उसके ऊपर से दांत लगाते हैं। वो जैसे पहले नेचुरल दांत होता है वैसे किया जाता है। इम्प्लांट अब बहुत नॉर्मल सब लोग कराने लगे हैं।
जी जी, मैंने ये है इस ये, ये सुविधा अपने यहाँ मिल रही है।
जी। जी।
और और एक और कॉमन जो है दांतों को रंगीन कुछ कुछ लोग दांत में लगाते हैं दांत को दिखाने के लिए वो सब और वो जो चला हुआ फैशन क्या उस वह कितना जायज़ है दांतों के लिए?
बहुत हद तक बाहर के शहरों में लोग कराते हैं, वो अपने अपने आप को अच्छा दिखाने के लिए एस्थेटिकली, लेकिन उसमें भी क्या है ना, जब हम कट करते हैं, दांत को लगाते हैं तो थोड़ी बहुत सनसनाहट होती है, रहती है, तो वो तब करते हैं जब वो बोलते हैं कि नहीं हमको कराना है, वो कराने के लिए इच्छुक होते हैं तो कराते हैं। अब जैसे किसी के दांत में गैप आ गया है, छेड़ छेड़ दांत हो गया, तो उसमें पिन लगा करके उसको सटाया जाता है, तो वो ठीक है, संभव है।
जी जी जी। जी जी जी। और एक आप अभी बोले दांत का जो है सनसनाना, कनकनाना, ये सब क्या है, कौन सी बीमारी के?
ये दांतों का सनसनाना क्या होता है, बेस-, बेसिकली क्या होता है, हम जो ब्रश यूज़ करते हैं वो हार्ड ब्रश यूज़ करते हैं। बहुत सारे लोग देखेंगे हार्ड ब्रश यूज़ करते हैं, तो उससे क्या है ना, जो हमारा दांत का जो लेयर होता है वो टूट जाता है, झड़ जाता है, दांत घिस जाने की वजह से सनसनाहट होती है। गांव घर में लोग दातून यूज़ करते हैं, या देखते होंगे बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि वो लकड़ी वकड़ी से करने लगते हैं दातून।
हम्म,
मैं बहुत सारे जगहों पे मैंने देखा है कि लोग बांस का जो आता है पेड़, उसका पतला डहनी तोड़ करके उससे रगड़ते हैं। वो सही चीज़ नहीं है, वो ख़राब चीज़ है, उससे आप लोग बचें। सॉफ्ट ब्रश यूज़ करें, जो नॉन कितने का आता है ब्रश, बीस पच्चीस रुपए के ब्रश आते हैं, उसको यूज़ करें, अपने दांतों की सफाई सही से रखें, अच्छे से रखें।
और जो है उसे जो पाउडर वगैरह जो है बहुत लोग देखते हैं, आप जो गांव की बात करें वो लोग भी यूज करते हैं दांत साफ करने के लिए, तो वो उसके लिए जायज़।
पाउडर नहीं यूज़ करना चाहिए, वो बहुत सारा अलग अलग केमिकल कुछ कुछ बहुत सारे लोगों को देखा मैंने कि वो राख से यूज़ कर लेते हैं, ज़मीन की मिट्टी उठाते हुए मैंने देखा है, उसको घसते देखा है।
जी जी।
तो ये सब चीज़ सही नहीं है, इससे आपके मुंह में इन्फेक्शन फैलेगा, उसको आप लोग अवॉइड कीजिए, उसको छोड़ना पड़ेगा उस आदत को।
जी। अच्छा, एक सर अभी आप चर्चा किए थे शुरुआती दौर में कि कुछ ऐसे हैं जो नशा की वस्तुएं हैं, जैसे जिसमें हम लोग गुटखा की बात कर ले, खैनी की बात कर ले, या धूमपान या विभिन्न तरह के, तो क्या उसको दांतों पर क्या इसका प्रभाव पड़ता है, क्या असर पड़ता है?
देखिए, धूम्रपान हुआ, गुटखा खाना हुआ, पान खाना हुआ, ये सारी जो चीज़ें हैं इससे हमारे मुंह में बहुत ज़्यादा ही असर पड़ता है। उससे हमारे मुंह का जो मसूड़ा होता है वो गलने लगता है, वह हड्डियाँ गलने लगती हैं, दांत ढीले हो जाते हैं, दांत गिरने लगता है, उसके बाद दांत घिसने लगता है, दांत पीला हो जाता है, काला हो जाता है। उन सब चीज़ों को छोड़ना पड़ेगा। अभी हमारे बिहार में सबसे ज़्यादा मुंह के कैंसर के मरीज़ हैं।
अच्छा, बिहार में।
बिहार में सबसे ज़्यादा ओरल कैंसर पेशेंट पाए जाते हैं, जो कि अभी डाटा निकला है नया, उसमें बताया जा रहा है कि हर साल 10 से बारह हज़ार ओरल कैंसर पेशेंट मिलते हैं।
दस बारह हज़ार बहुत संख्या हो गई।
जी जी
तो हम उस जो पुड़िया है, गुटखा है, इन सब चीज़ों को छोड़ें तो बहुत ज़्यादा सही रहेगा। मतलब वरना लोग अपने, अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर रहे हैं उस चीज़ से।
जी जी जी।
उसमें कैंसर बहुत ज़्यादा, अब तो बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है कैंसर। उससे आपको बचना पड़ेगा, पुड़िया नहीं खाना है। टोबैको जो लोग देखते हैं कि तंबाकू लेकर के दबा देते हैं, उस जगह पे से हड्डी जो गलना स्टार्ट होती है उस जगह को ख़त्म कर देती है।
अच्छा।
जी, मैं बहुत सारे केसेस को देखा है हम लोगों ने, जो एक साइड की हड्डी नहीं है, लोग कैसे खा रहे हैं, कैसे जी रहे हैं।
वाह।
तो उस पर उन लोगों को कॉमन छोड़ना पड़ेगा। सबसे ज़्यादा अब ये प्रचलित हो गया है कि लोग पुड़िया खूब खाते हैं, तो ये चीज़ सब चीज़ छोड़ें। और गांव के जो भी मज़दूर हैं उन लोग, वो लोग ज़्यादा खाते हैं, वो लोग तंबाकू ज़्यादा सेवन करते हैं, उसका, उसको छोड़ना पड़ेगा।
जी जी। दांत में से उससे क्या होता है? जबड़ा बता रहे थे कि जबड़ा बैठता है क्या, किस तरह का हो जाता है?
जब हमारे, जब हम तंबाकू डालते हैं तो उसमें बहुत सारा केमिकल्स सब पाया जाता है जो हमारे मसूड़ों को सड़ाता है, हड्डियों को सड़ा देता है। जब हड्डी सड़ जाता है तो जाहिर सी बात है हड्डी सड़ने लगेगा, मसूड़ा सड़ने लगेगा, तो बीमारी तो होगी, कैंसर हो जाएगा, हड्डी गलने लगेगी, उस हड्डी को काट के हटाना पड़ेगा। तो आप फिर जब हड्डी नहीं रहेगी, दांत ही नहीं रहेगा, तो आप खाएंगे क्या, ज़िंदा कितने दिन रहेंगे?
जी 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 जी।
तो पुड़िया और तंबाकू इन सब चीज़ों को सेवन ना लें तो सही रहेगा। सिगरेट लोग पीते हैं, स्मोकिंग करते हैं, वो ना करें। बहुत सारे लोग होते हैं कि आए डॉक्टर कन दिखा करके उनका दांत निकला, अब वो दांत निकला, उनको आदत है पुड़िया खाने की, सिगरेट पीने की, खैनी खाने की, वो अगले दिन ही खाना स्टार्ट कर दिए, तो उससे तो कैंसर होगा ही ना, बीमारी तो होगी। तो इन सब चीज़ों पे रोक लगाना होगा उनको,
अच्छा अच्छा। इस पर मैंने है कि ये अगर किसी को यह लत है तो उसे परहेज
बचना पड़ेगा, परहेज़ करना पड़ेगा।
नहीं तो फिर उसके दांत से साथ कैंसर भी हो सकता है।
जी, कैंसर।
एक और सर बताया कि जबड़ा बैठ जाता है, किस स्थिति में बैठ जाता है जबड़ा?
देखिए क्या होता है कि बहुत सारे लोग पुड़िया खाते हैं। पुड़िया खाने की वजह से क्या होता है ना, हमारा जो दोनों तरफ का जो गाल होता है, अंदर जो मसल्स होता है, उसके ऊपर से बैंड बन जाता है, फाइबर टाइप का, वो मुंह को खुलने नहीं देता है। जब मुंह खुलेगा नहीं तो आप खा नहीं पाएंगे। बहुत सारे लोगों को देखें कि बस इतना ही मुंह खुलता है।
हम्म।
जी, तो वो पुड़ियों की वजह से होता है। पुड़िया खाते हैं, सिगरेट पीते हैं, उन सब चीज़ों को छोड़ना पड़ेगा। तो वो बैठ जाता है, उसका भी इलाज संभव है, सही वक्त पे आके लोग इलाज करा लें, क्योंकि वो जब मुंह बंद होना स्टार्ट हुआ तो मैं समझ, समझ लीजिए कि अब वो स्टार्ट हो गया बीमारी में, कन्वर्ट हो जाएगा वो बीमारी में।
कन्वर्ट हो जाएगा, अच्छा अच्छा अच्छा।
तो उसको लोगों को छोड़ना पड़ेगा।
उसका क्या इलाज है?
उसका इलाज है, सर्जरी है, उसके बाद और सभी दवाई सब चलती है, बहुत सारी दवाइयाँ चलती हैं। आपको पुड़िया छोड़ना पड़ेगा एकदम, तब जाकर के वो छः सात महीना साल भर में नॉर्मल हो जाएंगे आप।
जी जी।
और सर एक है कि जैसे दांत में आप बताएँ कि दांत में भी तरह तरह का दांत है कि पहले था कि कोई कॉमन अगर बीमारी हो गई, दांत सड़ना हो गया तो लोग उसको उखाड़ देते थे। अब क्या उसमें चेंजेज आए हैं, उखाड़ना उसका सोल्यूशन है, क्या क्या उपाय है जो बचाया जा सकते
अब क्या है कि जब दांत सड़ जाता है तो लोग आरसीटी कराने लगते हैं। आरसीटी एक समाधान है जो रोक लेगा दांत को, आपको बचा देगा। एक आरसीटी समाधान है, मसाला भरा लेना सही समाधान है, उसके ऊपर से कवर चढ़ा लेना होता है, बहुत सारा प्रोसेस है। अब मान के चलिए किसी का दांत नहीं है, उस जगह पे वो दांत लगाना चाह रहा है, तो वो भी समाधान है कि आप इम्प्लांट करा लिया, दांत लगवा लिया, वो एस्थेटिकली गुड देखने के लिए कि अच्छा दिखेगा हमको, तो ये भी है।
जी जी जी।
अब तो कॉमन हो गया, अब लोग कराते हैं इलाज।
तो उसका टिकाऊ रहता है क्या?
जी, टिकाऊ रहता है, अच्छा इलाज होता है।
जो भी है दांत अगर हम उसको अगर बढ़ा चढ़ा रहे हैं या फिर उसको अंदर अगर भर रहे हैं तो फिर या, या मजबूती रहती है दांत?
जी, मजबूती रहती है। जी, मजबूती रहती
जी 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 जी। और हम अपने दिनचर्या में अपने दांतों की देखभाल के लिए क्या क्या करें, कुछ पाँच सात इसका टिप्स हो तो हमारे दर्शकों को बताएँ।
देखिए, हम अपने दांतों को सही रखने के लिए, मजबूत रखने के लिए, अपने मसूड़ों को मजबूत रखने के लिए सही से ब्रश करें।
जी जी।
सबसे पहली चीज़ है ब्रश करना।
जी जी जी।
जब कुछ खाएं तो कुल्ला करें।
जी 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 जी।
कुल्ला अगर नहीं करेंगे, कुछ खाना फंसा रहेगा, वहाँ से क्या होगा, कीड़ा लगना स्टार्ट हो जाएगा, मसूड़ा गलना स्टार्ट हो जाएगा। लोग आते हैं कंप्लेन करके कि दांतों के बीच में गड्ढा बन गया, फंस गया है।
जी।
वो क्यों फंस गया है कि आप सही से ब्रश नहीं कर रहे हैं, आप तंबाकू खा रहे हैं, तो वो जब गड्ढा बन जाएगा, उसके अंदर खाना फंसता रहेगा, वो दर्द स्टार्ट हो जाएगा।
जी जी।
तो प्रॉपर ब्रश करें, अपना सही से कुल्ला करते रहें और नॉर्मल पानी, नमक सुसुम पानी से कुल्ला करते रहें। ये सब समाधान है। और तंबाकू और गुटखा ये सब ना यूज़ करें, उसका ना सेवन करें तो बहुत ज़्यादा सही रहेगा।
जी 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 जी।
हर छः महीने साल भर पे आप किसी सरकारी सरकारी संस्था पे चले जाएं, वहाँ जा कर के अपना चेकअप करा लें। अगर आप वहाँ पे अवेलेबल नहीं है सुविधा कि आप दूर हैं वहाँ से, आपके नज़दीकी कोई प्राइवेट क्लिनिक है तो वहाँ जा कर के दिखा लें।
जी जी।
पर अपने शरीर का, अपने दांतों को, मुंह को, अपने दांतों और मुंह को बहुत सही से हिफाजत के साथ अच्छे से रख के चलेंगे तो आप हेल्थली मतलब मजबूत रहेंगे।
जी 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 जी।
जब आप खाएंगे नहीं सही से, चबाएंगे सही से नहीं, तो आपके बहुत सारी बीमारियां होंगी, पेट सही नहीं रहेगा, पत्थर भी बन जाता है बहुत लोगों को, जब चबाएंगे नहीं कुछ भी चला जाएगा, सही से फंक्शन नहीं करेगा, आपका शरीर अच्छा रिस्पॉन्ड नहीं करेगा।
और खान पान का भी रिश्ता है कि किस तरह का खान पान हो ताकि हमारे दांत मजबूत।
खान पान के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब जो भी हम खा रहे हैं, जैसे नॉनवेज खा रहे हैं हम, तो जब खाएं तो उसमें जो देखते होंगे कि मांस वांस फंस जाता है, उसको सही से ब्रश करें, उससे ना ले निकल रहा है तो अभी आता है बहुत सारा फ्लॉस आता है निकालने के लिए, धागा टाइप का रहता है, उससे फंसा करके उसको निकाल लें। उस पर सही से कुछ खाएँ तो थोड़ा सा मज़बूत चीज़ भी खा के रहें ताकि उससे मज़बूती मिले, ठीक है। बहुत हार्ड चीज़ भी नहीं खाना है, कुछ भी तोड़ दे रहे हैं तो वो सब चीज़ भी नहीं है। बहुत सारे लोग होते हैं, देखते हैं ढक्कन खोल देते हैं, तो ये सब चीज़ इसके से दांत टूट जाता है।
जी जी। जी जी जी। तो ये सब सावधानी भी रखनी।
जी, सावधानी भी रखना है।
और ब्रश कितने समय करना चाहिए, किस तरह से करना चाहिए, चलते चलते एक टेक्निक भी बता दीजिए।
ब्रश जो है आपको दो तरह, दो टाइम तो ज़रूरी है।
जी।
सुबह आप करें और रात में खाना वाना खाने के बाद ब्रश करें।
जी जी जी।
ब्रश बहुत ज़रूरी है और ब्रश ख़रीदने में आपका ज़्यादा खर्च नहीं हो रहा है। एक ब्रश आप दो महीने यूज़ करें, उसके बाद फिर दूसरा ब्रश ले लें। जब आप हर एक चीज़ पे खर्च करते हैं तो ब्रश पे भी खर्च कर लें थोड़ा सा।
जी जी। और बच्चों के लिए जो छोटे बच्चे हैं उसके लिए क्या करना चाहिए, जो छोटे बच्चों को
सिंपल। छोटे बच्चे हैं तो वो चॉकलेट वॉकलेट खाते हैं, चॉकलेट खा रहे हैं अच्छी बात है, वो तो छोड़ेंगे भी नहीं चॉकलेट। तो जब चॉकलेट खा रहे हैं तो गार्जियन उस पर विशेष ध्यान दें, कुल्ला कराएँ, उनको सही से ब्रश कराएँ। ब्रश अगर बच्चे नहीं करेंगे तो उनका दांत ख़राब होगा।
जी।
अब क्या होता है ना कि जो एक दूध का दांत होता है, एक पक्का दांत होता है, तो जो दूध का दांत झड़ने लगता है वो पहले ही अब झड़ने लगता है, दांत ख़राब हो जाने की वजह से। तो अब जब दूध का दांत झड़ झड़ गया, अब पक्का दांत आने में टाइम है, तो जाहिर सी बात है जब पक्का दांत आने में टाइम है तो दांत के बीच में गैप बन गया, अब वो दांत टेढ़ा मेढ़ा होना आना स्टार्ट हो जाएगा।
जी जी जी।
तो इन सब चीज़ों पे भी ध्यान देना ज़रूरी है।
जी, हमारे साथ सैयद सैफ अली साहब आए और बहुत अच्छी जानकारी दी कि दांत में कौन कौन सी बीमारी होती है, कैसे हम उसको बचाएं, और जाहिर सी बात है कि हम अपने दांत का केयर करेंगे, बचाएंगे, समय से ब्रश करेंगे। और ख़ास करके इन्होंने एक सलाह दिया है कि यदि आप कुछ भी खाएं तो कुल्ला ज़रूर करें, अपने दांतों को साफ रखें, तो निश्चित रूप से हम दांत और मुंह में होने वाली बीमारियों से बचेंगे, हमारा दांत स्वस्थ रहेगा और हमें कुछ भी खाने में परहेज नहीं होगा। और एक और चीज़ उन्होंने अपील किया है कि यदि आप किसी तरह का गुटखा, पुड़िया, पान, खैनी ये सब का सेवन करते हैं, धूम्रपान, तो तुरंत उससे बचना चाहिए, नहीं तो आप कैंसर भी हो सकता है आपको दांत का और आपके जीवन पर खतरा हो सकता है। इसलिए डॉक्टर साहब ने जो सलाह दी, यदि हम इसका पालन करेंगे तो निश्चित रूप से हमारे दांत मजबूत होंगे, स्वस्थ होंगे। तब तक के लिए दर्शकों बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद डॉक्टर साहब।